Good morning, नमस्ते और स्वागत है आप सभी का फ्रॉम पुणे। बहुत बहुत सारे दिनों के बाद अब इस व्लॉग में आप लोगों को बहुत सारी अपडेट्स देनी है, because सच बोलूँ तो उस दिल्ली ट्रिप के बाद मैंने कैमरा हाथ में पकड़ा ही नहीं है। अभी सुबह के साढ़े छः बज गए हैं और एक अच्छी चीज़ है कि मेरा जो स्लीप रूटीन है वो फिक्स नहीं बल्कि और अच्छा हो गया है। पर आज का दिन शुरू करने से पहले, जैसे मैंने पिछले व्लॉग में प्रॉमिस किया था, ऊपर चल के हमारा वेट चेक करते हैं।
अब आप सबको एक बहुत कूल चीज़ बताता हूँ। जब मैं दिल्ली में था तब मेरी सिद्धांत और यश शर्मा से ट्रेनिंग और न्यूट्रिशन के बारे में बहुत सारी बातें चल रही थी। आप लोगों ने I think एक एक्स्ट्रा व्लॉग के लास्ट में देखा कि हमारी बहुत बातचीत चल रही थी एंड आप लोग मेरे साथ दो वेकेशंस पे आए हो और इन दोनों वेकेशंस पे मैंने बहुत सारा खाना ठूसा है। और यूजुअली जो मेरा अप्रोच रहता है वो है कि वेकेशन के बाद घर वापस आने के बाद मैं हमेशा एक या दो हफ्तों के लिए एक मिनी कट पे जाता हूँ, जस्ट because मुझे खुद को लीन देखने में ज़्यादा खुशी मिलती है और ज़्यादा मजा आता है।
पर इस बार की कॉन्वर्सेशन के बाद सिद्धांत ने मुझे कहा कि मुझे इस बार एक अलग अप्रोच के साथ चीज़ों को कंसिडर करना चाहिए और बेसिक कंक्लूजन था कि I should increase my calories. अभी मैं बहुत टाइम से मेंटेनेंस कैलोरीज पे खा रहा हूँ, इसीलिए उन दोनों का कहना यही था कि either increase your calories to twenty five और ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड। पर मेरा सिद्धांत से एक मेन डाउट था और वो था कि क्या मुझे पहले एक मिनी कट करना चाहिए और फिर ये जो भी इंक्रीज कैलोरी सरप्लस है वो कंटिन्यू करना चाहिए, या should I just directly go with it. और उसने कहा कि I should just go with it. मैंने जो भी वेट पुट ऑन किया है उसमें से काफी सारा वाटर वेट था, जस्ट because वहां पर हमारा सोडियम इंटेक बहुत ज्यादा था, वाटर इंटेक बहुत ही ज्यादा कम था, कार्ब्स इंटेक ओवरऑल बहुत ज्यादा था, जिसकी वजह से मेरी बॉडी और सबकी बॉडी ने बहुत सारा वाटर होल्ड किया था। सो, हाँ, छह दिन हो गए हैं मैं ट्वेंटी फाइव हंड्रेड खा रहा हूँ, हर एक कैलोरी ट्रैक कर रहा हूँ, अपने वॉक्स पे जा रहा हूँ एंड धीरे धीरे मेरी जो पुरानी फिजिक है वो वापस आ रही है। जो ड्राइनेस था, लीननेस था, वो सब वापस आ रहा है। Let's go make food.
तो जिन लोगों ने अभी तक नोटिस नहीं किया, मैं अभी तक जो भी फुटेज शूट किया वो सब अपने आईफोन पे शूट किया। और चीज़ ये है कि पिछले व्लॉग में जब मैंने आईफोन के साथ शूट किया था तब मुझे ये बात पता नहीं थी कि सिर्फ फोर के थर्टी एफ पी एस पे हमें टेन बिट कलर मिलता है। जिन लोगों को टेन बिट एट बिट नहीं पता है, खुद का रिसर्च करो। पर ये वीडियो पूरा का पूरा अब फोर के थर्टी एफ पी एस में शूट होगा और मैं एच डी आर में शूट कर रहा हूँ, इसीलिए ये एक प्रॉपर टेस्ट होगी कि ये कैमरा कितना अच्छा हो सकता है। और बाय the way, कल नील का ग्रेजुएशन फाइनली खत्म हुआ, very proud of him. Neel, एक वर्ड में if you can describe the feeling.
Happy.
मैंने सारा स्ट्रगल देखा है, <laughs> ये जो भी क्लासेस अटेंड करता था, एक एक घंटे के लिए कॉलेज जाके ऐसे ट्रैफिक में, Rain में, ये सब।
Yeah. Almost forty kilometers driving every day.
Good,
twenty going, twenty coming back.
it's all over now.
All over now, yeah. <laughs>
Cool चीज़ ये है कि अगर आप लीन हो और अगर आप नाटी हो तो कपड़े में आप बहुत ही गंदे दिखते हो। पर यही मुझे बहुत एक्साइटिंग चीज़ लगती है। सब लोगों को लग रहा है कि अभी मैं बहुत छोटा हूँ, पर जब पंप आएगा और जब मैं ये निकालूंगा आप लोग देखोगे।
I spend most of my time viewing what I want from the outside. I comb it over like it's the scene of a crime. The only guilty I find staring back at me in the mirror at night. Stuck in place, just waiting for a green light. But I can't lie awake for someone else to say I can live my life, my life.
The only comfort I've found is blending in with another crowd. When things go wrong, we'll pass the blame around. 'Cause I can't lie awake for someone else to say I can live my life, my life. But I keep asking for permission. No, I keep asking for permission. Oh, I keep asking for permission. Why do I keep asking for permission? Oh, and I can't lie awake for someone else to say I can live my life, my life.
Okay, workout complete. काफी बढ़िया सा वर्कआउट था, eleven out of ten workout हमेशा की तरह। और ये एक चीज मुझे मतलब सबसे बड़ा डिफरेंस जो कैलोरीज इंक्रीज करने पर नोटिस हुआ है वो है कि जिम में मेरे सारे वर्कआउट्स का जो परफॉर्मेंस है वो बहुत ही ज्यादा इंक्रीज हुआ है। पहले क्या होता था कि कभी कभी मूड पे डिपेंड करता था और पिछले दिन अगर कम खाया तो अगले दिन का वर्कआउट थोड़ा सा अफेक्ट होता था। पर पिछले कुछ दिनों से जब से मैं वापस आया हूँ तब से मेरे सारे वर्कआउट्स बहुत अच्छे हुए हैं। बढ़िया सा पोस्ट वर्कआउट मील, तीन चिकन सैंडविचेस, इसके अंदर in total one seventy grams chicken breast है और एक सौ पचास ग्राम्स ऑफ ब्रेड। यहाँ पर थोड़ा सा B C double A tasty पानी के लिए। और अगर आप लोगों ने ये फ्लेवर ट्राई नहीं किया है, I highly recommended. इसके बारे में मुझे दिल्ली में पता चला, यह है आईसी ब्लू रैज फ्लेवर। इसके पहले मैं हमेशा वाटरमेलन यूज करता था, पर या अगर आपको कोई भी डिस्काउंट चाहिए आप चेकआउट पे हमेशा मेरा डिस्काउंट कोड इस्तेमाल कर सकते हो, जिससे आपको थर्टी परसेंट डिस्काउंट मिलेगा। और क्योंकि ये व्लॉग Back To Routine वाला व्लॉग है, मेरे रूटीन का एक काफी बड़ा हिस्सा
है जापानीज। सो मैं कल का पैसेज एक बार रिवाइज करूंगा, जो भी वोकेबुलरी है वो मेमोराइज करूंगा and it just feels very good. पुराना जो भी रूटीन था उसे वापस रिलीव करने का। और क्योंकि अभी ग्रेजुएशन खत्म हो गया है, एक और चीज़ के बारे में मुझे रिसर्च करना है and that is Max Muller Bhavan. मुझे देखना है कि उनके जो लैंग्वेज कोर्सेज है वो ऑनलाइन है कि नहीं, because offline तो नहीं होंगे because language institutes और in general language learning schools बंद है। सो अगर वो ऑनलाइन है C one C two once and for all complete करना है। तो हाँ, मैं मिलूंगा आप लोगों से बहुत जल्द अगले वीडियो में। Take care.